अनुचे 370 पर लिये गए केंदिके फैसले का सीम त्रिवेंद सिंग ने स्वागत किया है। सीम त्रिवेंद ने कहा कि जस कश्मीर पर बलिदान देने वालों के लिए आज का दिन एतिहासिक है। आज देश एक हुआ है और जिन सारिकों ने बलिदान दिया है उनकी विरंगनाएं आज कश्मीर में जमीन खरीद कर अपना अधिकार समझ सकती है। यही नहीं सीम त्रिवेंद सिंग रावत ने कहा कि अब जम्मु कश्मीर में उत्रा खंड सदन भी हो सकता है। कि जिस कस्मीर के लिए हमारे अनेकों सहनिकों ने अर्ध सहनिकों ने और देश की एकता खंड़ता के लिए अपना बल्दान देने वाले शामा परशाद मुखर जी के सत्नों को साकार करने का काम आज जम्मू कस्मीर में हुआ है देश की संसद ने उसके निनने लिया है, मैं उनको प्रदेश की जनता की वो से बहुत बढ़ाई देता हूँ और आज वास्तव में हमारा देश एक हुआ है भारती जनता पार्टी की सरकार जिस दिन से आई है उसका प्रत्न रहा है कि ऐसे सभी फैसलों पर वो निर्ड़ने ले जो कि भारत के उदेमान भारत के रास्टे एकता के लिए, रास्टे साहस के लिए, रास्टे के लिए जो समर्पित फैसले हैं और जिस दिन उसको ये भौमत मिला और आज का ये अतियासिक दिन, ये सहासिक फैसला, ये सर्वस्षिष्ट फैसला और मुझे ये कहने में कोई गरज नहीं कि हर एक भारती के दिल का फैसला जिस तरह से आज लिया गया है, हम सब अपने केंदे नितत्त को दिलों की घराईयो से धन्यवाद देते हैं, उनका बिननन करते हैं. तो मुझे लगता है कि उसकी डाउन ग्रेडिंग कर दिया है, बहुत जादा, लदाक को अलग यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, और जेन के स्टेट को यूनियन टेरिटरी का दरजा दे दिया गया है, तो इसके पलिटिकल क्या रिपरकेशन्स होंगे, ये तो आने व झालग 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